नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों जैसी बरसात शुरू होती है, किसान भाई कैल्शियम नाइट्रेट का प्रयोग धड़ल्ले से करते हैं, लेकिन ये एक घाटे का सौदा है, इसमें आपको काफ़ी नुकसान है। और ये नुकसान क्यों है और किस चीज़ का फ़ायदा है, यदि आपको गन्ना फसल में कैल्शियम देना भी है तो कौन सा सस्ता पड़ता है और कौन सा अच्छा रहता है, फ़ायदेमंद सौदा कौन सा है, इन सभी की जानकारी मैं आपको आज की वीडियो में देने वाला हूँ। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो किसान भाइयों में शेयर करें। चलिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आपको अपनी गन्ना फसल में कैल्शियम देना है तो एक आता है कैल्शियम नाइट्रेट, एक आता है कैल्शियम सल्फेट और एक आता है कैल्शियम क्लोराइड। इन तीनों में से सबसे ज़्यादा फ़ायदे का सौदा कौन सा है, मैं पहले आपको थोड़ा सा इसी के बारे में जानकारी दे दूंगा। जैसे कैल्शियम नाइट्रेट है, इसमें कैल्शियम होता है और नाइट्रोजन होता है। कैल्शियम का मतलब है इसमें 18.5 परसेंट तो कैल्शियम है और नाइट्रेट का मतलब है यूरिया। जैसे कि आप यूरिया खाद लगाते हो 15.5 परसेंट वो इसमें ये है। तो आप समझ लीजिए कि आपको तो अपनी गन्ना फसल में कैल्शियम देना है तो यूरिया का तो कोई मतलब नहीं, क्योंकि यूरिया तो आप वैसे भी बैग डालते रहते हैं। तो इस वजह से आप कैल्शियम नाइट्रेट महंगे लेने की क्या आवश्यकता है, क्योंकि इसका 25 केजी का जो बैग होता है लगभग सोलह सौ रुपये के आसपास आता है और एक एकड़ में 25 केजी ही ये कैल्शियम नाइट्रेट आपको लगाना होता है जब आप इसको जड़ों में देते हो। तो ये फिर आपका महंगा सौदा हो गया, सोलह सौ रुपये का खर्चा पाँच बीघे का हो गया। जबकि नाइट्रेट का कोई मतलब नहीं, नाइट्रेट तो एक यूरिया है और यूरिया के खाद आप लगाते रहते हैं। मेन चीज़ तो आपका जो फोकस होता है वो कैल्शियम पर होता है। अब हम दूसरी तरफ चलते हैं, जब हम कैल्शियम नाइट्रेट नहीं दे सकते, एक आता है कैल्शियम क्लोराइड। अब इसमें कैल्शियम है लगभग 25 परसेंट, ये कई उसमें आता है, ज़्यादा भी होता है, 40 भी होता है, 50 भी होता है, पर मान के चलिए 25 परसेंट कैल्शियम क्लोराइड में कैल्शियम होता है, तो 25 परसेंट तो आपको कैल्शियम मिल गया। इसमें नाइट्रोजन जीरो होती है और उसका कोई मतलब नहीं क्योंकि आप बैग लगाते रहते हैं। और ये चार से पाँच के जी प्रति एकड़ के हिसाब से आपको लगाना होता है और एक किलो सौ रुपये के आसपास हो जाता है। तो एक एकड़ का खर्चा कितना आया, लगभग चार सौ से पाँच सौ रुपये। और यदि आप कैल्शियम नाइट्रेट दे रहे हैं तो उसका खर्चा आया सोलह सौ रुपये। तो फ़ायदा हो गया कि कैल्शियम क्लोराइड आपको देना यहाँ पर फ़ायदेमंद है। अब दूसरी चीज़ मैं आपको लेकर चलता हूँ, एक है कैल्शियम सल्फेट। यहाँ पर इसमें आपको दो चीज़ें मिलेंगी यदि आप कैल्शियम सल्फेट लगाते हो। एक तो कैल्शियम और सल्फेट का मतलब है सल्फर। 25 केजी प्रति एकड़ के हिसाब से आपको ये लगाना है। इसका फ़ायदा क्या है, ये जो होता है जिप्सम से तैयार होता है, इसका जो बेस है वो जिप्सम है और यहाँ पर इसमें आपको सल्फ़र के अलावा जिंक भी मिल जाती है। और जो ज़मीन हार्ड है जिस पर पपड़ी सी बन जाती है, जो कम पानी पीती हैं, वहाँ पर कैल्शियम सल्फ़र जो, जो होता है, कैल्शियम सल्फेट जो है बहुत अच्छा काम करता है। ये आपकी गन्ना फसल में बहुत ही बढ़िया काम करेगा। जिन ज़मीन का पीएच मान आठ से ऊपर पहुंच गया है वहाँ पर कैल्शियम सल्फेट कैल्शियम नाइट्रेट के बजाय बहुत ही अच्छा काम करता है। इसमें आपको कैल्शियम भी मिल जाएगा और सल्फर भी मिल जाएगा। तो ये खाद आपके लिए सस्ता भी पड़ेगा और बहुत ही फ़ायदे का सौदा होगा। तो किसान भाइयों, मैं आपको यही बता रहा हूँ कि ज़्यादातर किसान तो भाई कैल्शियम नाइट्रेट का प्रयोग करते हैं। सोलह सौ रुपये का खर्चा एक एकड़ में आता है। उसके बजाय तो आप कैल्शियम क्लोराइड इस्तेमाल करें या कैल्शियम सल्फेट करें। कैल्शियम सल्फेट ज़्यादा बेहतर है यदि किसी किसान भाई की ज़मीन हार्ड है, पानी कम पीती है, उसका जो फसल होती है उसमें पीला पीला आपको जो यूरिया लगाने के बाद भी फसल पीली रहती है, तो वहाँ पर इसका बहुत ही अच्छा प्रभाव आपको दिखाई देगा। किसान भाइयों, ऐसी ही अच्छी वीडियो जो आपके लिए फ़ायदेमंद होती हैं और आपको ऐसी जानकारी अन्य जगह नहीं मिलेगी, तो इसीलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और किसान भाइयों में वीडियो को शेयर भी करें। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को नमस्कार।